बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज जो हमने टॉपिक डिस्कस करना है वो chapter number five atomic structure first year chemistry का लेक्चर डिस्कस कर रहे हैं और उसका लेक्चर नंबर लास्ट जो है वो हमने डिस्कस करना है और उसके अंदर हमने Electronic Distribution जो है ना वो एटम के अंदर देखनी है कि एटम जो है उसके अंदर इलेक्ट्रॉन को कैसे डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, या हम इसको एक और नाम भी देते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन की तरतीब एक एटम के अंदर क्या होती है, वो चीज़ हमने डिस्कस करनी है। तो उसके अंदर कुछ रूल्स हमने पहले भी डिस्कस कर लिए क्वांटम नंबर्स के अंदर और कुछ रूल्स हम यहाँ पर भी डिस्कस करेंगे, जो मेन रूल्स यहाँ के कहलाते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि कुछ चीज़ें जो हमने क्वांटम नंबर से सीखी हैं पहले हम उनको डिस्कस कर लेते हैं। जैसे सबसे पहले हमने प्रिंसिपल क्वांटम नंबर से जो चीज़ सीखी थी वो ये थी कि टू एन स्क्वायर, तो किसी भी शेल के अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की तादाद मालूम करनी होती है तो टू एन स्क्वायर से हम मालूम कर सकते हैं। और एन क्या है यहाँ पर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर या नंबर ऑफ ऑर्बिट को जाहिर करता है। फॉर एग्जांपल हमें थर्ड ऑर्बिट की जाहिर करनी है, के, एल और एम, ठीक है जी। एम ऑर्बिट की हमें क्या करनी है, उसके अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की तादाद मालूम करनी है। तो यहाँ पर थ्री आएगा, थ्री का स्क्वायर आएगा, तो थ्री का स्क्वायर जो है ना नाइन आ जाएगा और नाइन मल्टीप्लाई बाय टू क्या होता है, एटीन होता है। तो यहाँ पर एटीन जो है वो इलेक्ट्रॉन्स हम मालूम कर लेते थे, ठीक है जी। दूसरी चीज़ है हमारे पास, मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूंगा क्योंकि हमने ये पहली चीज़ें पहले जो है ना सारी चीज़ें डिस्कस कर ली है। तो उसके बाद है जी दूसरा है सब शेल के अंदर इलेक्ट्रॉन्स की तादाद कैसे मालूम कर सकते हैं। सब शेल को हम एल से जाहिर करते हैं, एल जीरो अगर होता है तो एस होता है, एल अगर वन होता है तो वो पी होता है। एल की अगर वैल्यू जो है टू होती है तो हमारे पास डी सब शेल होता है, और एल की पावर या वैल्यू जो है अगर थ्री होती है तो वो एफ सब शेल होता है, ठीक है जी। तो यहाँ पर हम किसी भी एल की वैल्यू जो है वो पुट करके, जैसे पी की वैल्यू फॉर एग्जांपल पुट करते हैं, पी के लिए एल की वैल्यू होती है वन, ठीक है जी। तो यहाँ पर वन पुट करेंगे तो टू इंटू वन तो टू आ जाएगा, टू प्लस वन कितना हो जाएगा थ्री, थ्री को अगर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर सिक्स इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। तो number of electrons in a sub shell हम मालूम कर सकते हैं, number of electrons in a shell मालूम कर सकते हैं, number of electrons in a sub shell मालूम कर सकते हैं। और लास्ट में ऑर्बिटल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो हर ऑर्बिटल के अंदर मैंने आपको पहले भी बता रखा है मैग्नेटिक क्वांटम नंबर के अंदर के number of electrons in any orbital, ठीक है जी, हर एक ऑर्बिटल के अंदर मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन सिर्फ दो ही आ सकते हैं, जैसे एस है, पी एक्स है, पी वाई है, पी जी है, और डी के भी ऑर्बिटल्स होते हैं, जैसे डी एक्स है, डी वाई जी है, डी जी एक्स है, D x square Y square है और डी जी स्क्वायर है। अब ये सारे ऑर्बिटल्स जो है ना इनके अंदर मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स जो है ना वो कितने आ सकते हैं, दो आ सकते हैं। ये सारी चीजें हमने पहले डिस्कस कर रखी है, जस्ट मैं आपको रिकॉल करवा रहा था, रिवाइज करवा रहा था। उसके बाद जो है हमारे पास विजवेर, विजवेसर रूल जो है एन प्लस एल रूल भी कहते हैं इसको, मेनली आपकी बुक के अंदर एन प्लस एल रूल ही कहेंगे। तो उसके लिहाज से हम देखते हैं कि कैसे इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग होती है।
तो कहता है कि सब शेल्स आर अरेंज। अब सब शेल के अंदर बेसिकली जो इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग करनी है हमने कैसे करनी है, the sub shells are arrange in the increasing order of N plus L value. ठीक है जी, हमने एन प्लस एल वैल्यू को देखना है और उसके लिहाज से हमने देखना है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको समझाने के लिए थोड़ा सा पहले ही बता देता हूं, जैसे एक ये वाला है और एक ये वाला है, टू पी है और एक क्या है, थ्री पी है। अब अगर हम इसकी वैल्यू देखते हैं, एन की वैल्यू है टू, ठीक है जी, एन की वैल्यू क्या है इसके लिए टू, और एल की वैल्यू क्या है, पी जो है आपको याद होगा कि एल जो है वो वन होता है। ठीक है जी, तो यहां पर टू और यहां पर वन, तो टू प्लस वन कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। तो इसके लिए एन प्लस एल की वैल्यू जो है वो कितनी हो जाएगी, थ्री हो जाएगी बच्चे। ठीक है जी, और अगर हम थ्री पी के लिए देखेंगे तो थ्री प्लस वन, ठीक है जी, तो थ्री प्लस वन कितना हो जाता है, क्योंकि ये थ्री है एन और पी जो है वन है। ठीक है जी, तो यहां पर कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। तो जाहिर सी बात है जिसकी वैल्यू कम होगी उसको हमने पहले फिल करना है। ठीक है जी, तो हमने क्या करना है, the subshells are arrange in increasing order. ठीक है जी, इंक्रीजिंग ऑर्डर में हमने क्या कर दिया, इनको अरेंज कर दिया है N plus L value. And if any two subshells having same N plus L value, ठीक है जी, अगर दो सबशेल हमारे पास मौजूद है और उन दोनों की N plus L value same है, जैसे कि एक तो टू पी की और एक थ्री एस की, अगर आप देखें ना तो दोनों की सेम आती है, क्योंकि इसकी भी हमारे पास सेम आएगी। कैसे, इसकी जो एन की वैल्यू है वो थ्री है, ठीक है जी, एन की वैल्यू क्या है, थ्री है, लेकिन एस यानी एल की वैल्यू क्या है, जीरो है, तो थ्री प्लस जीरो और इसकी वैल्यू भी क्या आती है, थ्री ही आती है। ठीक है जी, तो if any two subshells having the same n plus L values, then आपने क्या देखना है, that subshell is placed first whose n value is smaller. तो यहां पर टू पी और थ्री एस में से एन की वैल्यू स्मॉलर किसकी है, टू पी की, उसके अंदर दो है और थ्री एस के अंदर थ्री एन वैल्यू है। ठीक है जी, तो यहां पर टू पी जो है वो पहले आ जाएगा और थ्री एस बाद में आएगा। ये बात समझ में आ जाएगी। ठीक है जी, तो एन प्लस एल वैल्यू के लिहाज से हमने इलेक्ट्रॉन्स सबशेल्स को अरेंज करने हैं। ठीक है जी, और अगर दो वैल्यूज सेम आ जाती है एन प्लस एल की, तो एन की वैल्यू जिसके लिए छोटी होगी उसको हमने पहले रखना है और बाकियों को बाद में रखना है। ठीक है जी, तो ये सिंपल सा रूल है, ज्यादा कोई मुश्किल नहीं है, तो इसके अंदर आपने ज्यादा टेंशन लेनी भी नहीं है। उसके बाद मेन रूल जो है वो है अफबाउ प्रिंसिपल। अफबाउ प्रिंसिपल क्या है जी, the electrons should be filled in energy, कैसे, सब शेल, ठीक है जी, in the order of increasing energy values. In increasing energy values के लिए आप कैसे जो है ना, मतलब, अ, सब शेल के अंदर फॉर एग्जांपल देख लेते हैं, एन प्लस एल का रूल तो देख लिया, अब सब शेल के अंदर एनर्जी इंक्रीजिंग ऑर्डर को भी हम देखना चाहते हैं कि किसकी एनर्जी ज़्यादा होती है और किसकी एनर्जी कम होती है। जिसकी एनर्जी कम होगी उसको हमने पहले फिल करना होता है। तो ये रूल आप कैसे याद रखेंगे, तो इसके लिए मैं छोटी सी ट्रिक जो है वो आपके सामने लिखना चाहूँगा, जिससे आप जो है ना इस रूल को याद कर सकेंगे। ठीक है जी, तो वो रूल क्या है जी, अब रूल जो है ना वो सिंपल है, मतलब आपने जो है ना थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आपको समझ में आ जाएगा और बहुत ही आसान रूल है। तो इसके लिए सबसे पहले क्या है जी, स्कूल स्कूल आपको कुछ फार्मूलाज याद रखने पड़ेंगे, स्कूल और स्कूल, ठीक है जी। फिर उसके बाद आ जाएगा पब्लिक स्कूल पब्लिक स्कूल, फिर उसके बाद आ जाएगा Delhi public school Delhi public school, ठीक है जी। स्कूल स्कूल मतलब स्कूल डबल आ गया, फिर पब्लिक स्कूल डबल आ गया और फिर दिल्ली पब्लिक स्कूल डबल आ गया। फिर आप कोई भी लिख सकते हैं foreign Delhi public school, foreign Delhi public school, ठीक है जी। तो ये हमारे पास आ गया है और इसके अकॉर्डिंग हमने क्या करना है, इलेक्ट्रॉन्स को फिल करना है, ठीक है जी। तो स्कूल स्कूल आ गया, पब्लिक स्कूल पब्लिक स्कूल आ गया, ठीक है जी। ये सब शेल्स हम लिख रहे हैं, ठीक है जी, इंक्रीजिंग के लिहाज से। अभी हम जो है ना इसके अंदर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू भी लिखेंगे, यानी शेल की वैल्यू भी लिखेंगे, तब हम जो है एक्यूरेट कर देंगे, ठीक है जी। तो स्कूल स्कूल आ गया पहले, फिर उसके बाद पब्लिक स्कूल पब्लिक स्कूल आ गया, Delhi public school Delhi public school आ गया, फिर उसके बाद फोर्ट दिल्ली पब्लिक स्कूल या फॉरेन दिल्ली पब्लिक स्कूल और foreign Delhi public school, double double हमने लिखना है, ठीक है जी। अब आपने सबसे पहले करना क्या है, आपने जो है वो एस की वैल्यू जो है वो लिखनी है, ठीक है जी। तो एस की वैल्यू जो है वो वन से स्टार्ट करनी है आपने, ठीक है जी। तो एस की वैल्यू कहाँ से स्टार्ट करनी है आपने, वन से स्टार्ट करनी है, ठीक है जी। स्टार्ट फ्रॉम, ये एहतियात के लिए या आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ, ठीक है जी। पी की वैल्यू आपने टू से स्टार्ट करनी है, डी की वैल्यू आपने थ्री से स्टार्ट करनी है और एफ की वैल्यू आपने फोर से स्टार्ट करनी है। और पहले आपने एस को नंबर देना है, फिर पी को देना है, फिर डी को देना है और फिर एफ को देना है, ठीक है जी। तो सबसे पहले हम एस को नंबर देते हैं, तो जितने भी एस है उसको आप नंबर दे दें one two three four five six seven और एट, ठीक है जी। तो ये हमने एस को नंबर दे दिया। फिर उसके बाद पी को स्टार्ट करना है और पी को हमने टू से स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले हम यहां से स्टार्ट करेंगे टू थ्री, उसके बाद क्या आएगा बच्चे फोर फाइव और सिक्स और सेवन, ठीक है जी। तो ये आ गया। उसके बाद हमने डी को नंबर देना है और डी को थ्री से नंबरिंग स्टार्ट करनी है। तो यहां पर क्या आ जाएगा थ्री, ठीक है जी, फोर, उसके बाद फाइव, उसके बाद सिक्स आ जाएगा, ठीक है जी। तो ये सिक्स आ गया। उसके बाद हमने एफ को नंबरिंग देनी है और फोर से स्टार्ट करनी है, तो फोर आ गया और फाइव आ गया, ठीक है जी। तो ये हमने नंबरिंग दे लेनी है। तो इस तरीके से आपने क्या करना है, नंबरिंग देनी है। पहले तो school school, public school public school, Delhi public school Delhi public school, Foreign Delhi public school, foreign Delhi public school आपने लिख लेना है। फिर उसके बाद जो है ना आपने नंबरिंग देनी है, पहले एस को देनी है वो वन से स्टार्ट करनी है, फिर पी को नंबरिंग देनी है टू से स्टार्ट करनी है, डी को नंबरिंग देनी है थ्री से स्टार्ट करनी है और एफ को नंबरिंग देनी है आपने फोर से स्टार्ट करनी है। ठीक है जी, तो ये नंबरिंग देने के बाद अब आपने क्या करना है, इलेक्ट्रॉन्स को फिल कर रहे हैं जस्ट आपने। ठीक है जी, और इलेक्ट्रॉन्स को फिल करते हुए आपने इस बात का ध्यान रखना है कि किस तरीके से आपने फिल कर रहे हैं। जैसे आपके सामने कुछ ग्लासेस वगैरह पड़े होंगे ना, तो आप अगर एक जग से पानी भर रहे हैं ना, तो कैसे पानी भरना है कि हमेशा जो पहले ग्लासेस रखे होंगे पहले उनको कंप्लीटली फिल करना है। मोस्टली केसेस के अंदर यही होगा कि आपने पहले जो पहले ग्लासेस रखे हुए हैं उनको कंप्लीटली फिल करना है, और जब वो कंप्लीटली फिल हो जाए तो आपने नेक्स्ट की तरफ मूव करना है। मोस्टली केसेस के अंदर यही होगा, थोड़े बहुत एक दो केसेस एक्सेप्शनल होते हैं जिसके अंदर ये रूल चेंज हो जाता है, लेकिन ज़्यादातर यही होता है कि पहले आपने जिस ऑर्बिटल को शुरू किया है, जिस सबशेल को शुरू किया है, पहले उसको फिल करना है, फिर उसके बाद नेक्स्ट आपने आगे मूव करना है। ठीक है जी, तो यहाँ पर अगर आप देखें फॉर एग्जाम्पल, अब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम करना सीखते हैं थोड़ा सा। ठीक है जी, जैसे मैं कहता हूँ फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूँ कि फ्लोरीन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हमने करनी है, एफ नाइन की जो है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करनी है। ठीक है जी, तो हमारे पास रूल पता है हमें कि वन एस टू एस, और एक और बात आपको वैसे पता होना चाहिए क्योंकि ये हमने डिस्कस कर लिया है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूं कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं। ठीक है जी, एस के अंदर टू इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है जी, पी के अंदर सिक्स इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, डी के अंदर फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, सॉरी टेन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, और एफ के अंदर फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ये हमने वैसे पढ़ रखे हैं, लेकिन मैंने आपको दोबारा जो है ना एहतियात के लिए लिख दिया है। ठीक है जी, तो अब हम इंक्रीजिंग ऑर्डर के लिहाज से लिख लेते हैं वन एस, ठीक है जी, two S, two P X, two P Y और टू पी जी। ठीक है जी, अब देखते हैं कि इलेक्ट्रॉन क्या कंप्लीट हो जाएंगे या नहीं होंगे, उसके लिहाज से हम देखते हैं। अब अगर आप देखें यहाँ पर तो नाइन है एटॉमिक नंबर फ्लोरीन का। ठीक है जी, तो दो और दो कितने हो गए, चार, चार और पी के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन आते हैं, छह, तो टोटल दस इलेक्ट्रॉन, लेकिन है हमारे पास कितने, नाइन इलेक्ट्रॉन है, तो मतलब दस का हमारे पास स्पेस मौजूद है जिसके अंदर हमारे पास नाइन इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं आराम से। तो पहले आपने क्या करना है जी, यहां पर दो इलेक्ट्रॉन फिल कर दें। ठीक है जी, फिर आपने दो इलेक्ट्रॉन फिल कर दिए। अब यहां पर अगर आप देखते हैं तो ये डी जनरेट ऑर्बिटल्स हैं। ठीक है जी, क्या मौजूद है, डी जनरेट ऑर्बिटल्स है, और डी जनरेट ऑर्बिटल्स के अंदर इलेक्ट्रॉन फिल करते हुए हमने करना क्या होता है, ये हम आगे चल के देखेंगे कि पहले आपने एक एक इलेक्ट्रॉन फिल करना होता है और फिर अगर बच जाते हैं तो फिर डबल डबल करना होता है। तो पहले आप एक इलेक्ट्रॉन यहां पर फिल करेंगे, फिर ये फिल करेंगे, फिर ये फिल करेंगे। ठीक है जी, तो दो दो चार पाँच छः सात हो गए। अभी दो इलेक्ट्रॉन बचे हुए हैं, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर आपने फिल कर देना है। तो ये टोटल हमारे पास कितने हो जाएंगे, नाइन इलेक्ट्रॉन जो है वो हो जाएंगे। ठीक है जी, फॉर एग्जांपल मैं आपको जो है ना कोई और मिसाल दे देता हूँ, जैसे स्कैंडियम ट्वेंटी वन, ठीक है जी, स्कैंडियम ट्वेंटी वन होता है I think, ठीक है जी, ट्वेंटी वन है। अब इसकी हम इलेक्ट्रॉन्स को देखते हैं कि क्या इसके इलेक्ट्रॉन सही तरीके से फिल होते हैं या नहीं होते, ठीक है जी। तो इसके लिए हम क्या करते हैं जी, वही ऑर्डर जो है वो लिख लेते हैं। अब वन एस, ठीक है जी, one S, two S, two P, three S है उसके बाद I think, ठीक है जी, थ्री एस, थ्री पी, ठीक है जी, उसके अकॉर्डिंग आपने देखना है, ठीक है जी, फोर एस आ जाएगा और फिर क्या आ जाएगा, थ्री डी आ जाएगा, ऐसे ही। अच्छा जी, ये हमारे पास मौजूद है। अब यहाँ पर आप देखें तो दो और दो चार, चार और छः दस, दस और दो बारह, बारह और छः, मतलब जितने इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम आ सकते हैं ना उसको कंप्लीटली फिल करते जा रहे हैं ताकि ये ट्वेंटी वन तक हम पहुंच सके। दो, दो चार छः, छः और चार छः, सॉरी दो और दो चार, चार और छः दस, दस और दो बारह, बारह और छः कितने हो जाएंगे अठारह, अठारह और दो कितने हो जाएंगे बीस, और डी के अंदर दस इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, तो एक इलेक्ट्रॉन अगर आ जाए तो इक्कीस हो जाएंगे, ठीक है जी। तो मतलब यहाँ तक हमारा कंप्लीट हो सकता है, ठीक है जी। तो हमारे पास कितने इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, छः इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, छः इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, और यहाँ पर हमारे पास कितने रह जाएंगे, जस्ट एक इलेक्ट्रॉन जो है वो रह जाएगा। और इस तरीके से हमने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट कर लेनी है, ठीक है जी। जैसे हम कुछ और की भी कर लेते हैं, जैसे फास्फोरस फिफ्टीन की कर लेते हैं, ठीक है जी। तो one S, two S, two P X, sorry two P कर लेते हैं जस्ट, क्योंकि वैलेंस शेल के लिए हमने थोड़ा सा खोल के लिखना होता है, ठीक है जी। उसके बाद हम जो है ना कितने हो गए, दो, दो, चार और छः, दस हो गए। फिर उसके बाद नेक्स्ट हम क्या फिल करेंगे, थ्री एस को, बारह इलेक्ट्रॉन हो गए। फिर उसके बाद थ्री पी को करेंगे तो यहाँ पर बारह और छः कितने हो जाते हैं, अठारह, लेकिन हमें पंद्रह करने हैं तो मतलब आ जाएंगे इसके अंदर, ठीक है जी। तो अब हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं जी। तो दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, छः इलेक्ट्रॉन के बाद मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन है, तीन इलेक्ट्रॉन है, तो इसलिए हम इसको थोड़ा सा खोल के लिख लेते हैं, three P X, three P Y, three P Z, ठीक है जी। तो मैंने आपको अभी बताया था कि जब डीजनरेट ऑर्बिटल्स मौजूद होंगे, डीजनरेट जो है मैं हम हम देखेंगे कि कौन से होते हैं, जैसे पी एक्स, पी वाई और पी जी, ठीक है जी। ये तीनों डीजनरेट ऑर्बिटल्स होते हैं। डी के जितने भी ऑर्बिटल्स होते हैं अगर सेम शेल के हैं, जैसे three D X, three D Y, sorry दोबारा सुनेंगे, three D X Y, three D Y Z, three D Z X, three D X square minus Y square या थ्री डी जी स्क्वायर, ये सारे एक ही शेल के होने चाहिए, शर्त ये है सिर्फ, ठीक है जी। तो एक ही शेल के अगर डी के सब शेल हैं वो भी सारे डी जनरेट होंगे, और अगर पी के सब शेल हैं वो भी डी जनरेट ऑर्बिटल्स होंगे, ठीक है जी। जैसे यहां पर अगर आप देखें तो ये टू के ही है हमारे पास, जैसे पी एक्स, पी वाई और पी जी, ये सारे सब शेल किसके हैं, टू के हैं, ऑर्बिटल्स टू के हैं, जैसे ये भी टू पी एक्स, ये टू पी वाई और ये टू पी जी। तो एक ही शेल के जो ऑर्बिटल्स होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, वो हमारे डीजनरेट ऑर्बिटल्स होते हैं, मतलब उनकी एनर्जी सेम होती है। ठीक है जी, उनकी एनर्जी क्या होती है, सेम होती है। अगर एनर्जी सेम है तो पहले एक एक इलेक्ट्रॉन फिल करेंगे बच्चे। तो यहां पर दो, दो, चार और छह कितने हो गए, दस, और दो बारह, तेरह, चौदह और पंद्रह, तो इलेक्ट्रॉन फिल हो गए। ठीक है जी, तो इस तरीके से आपने क्या करना होता है, इलेक्ट्रॉन्स को फिल करना होता है। अगर आपको इलेक्ट्रॉन्स फिल करने के अंदर अभी भी थोड़ी बहुत डिफिकल्टी आ रही है तो हम जो है एक अलग से वीडियो बना लेंगे, आपने कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे बता देना है। वैसे हमने ये वीडियो पहले भी बनाई हुई है, ठीक है जी, तो ये वीडियो हमने पहले भी बनाई हुई है, तो आ, आ, आप वो देख सकते हैं। अगर आपको वो समझ में नहीं आती या वो आपको मिलती नहीं है तो आपने कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे बता देना है, मैं दोबारा आपके लिए वीडियो बना दूंगा। ठीक है जी, या उसको मेंशन कर दूंगा कि वीडियो वो कहाँ पर मौजूद है। उसके बाद नेक्स्ट है जी हमारे पास पॉलीज एक्सक्लूजन, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है शॉर्ट क्वेश्चन के लिहाज से। तो ये क्या है जी, स्टेटमेंट पहले देखते हैं कि दो electron, two electron in same orbitals should have opposite spin. एक ही ऑर्बिटल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन है ना, तो उनकी अपोजिट स्पिन होनी चाहिए। ठीक है जी, एक ही ऑर्बिटल के अंदर अगर दो इलेक्ट्रॉन हैं तो उनकी क्या होनी चाहिए, अपोजिट स्पिन होनी चाहिए। हाँ, अगर डीजनरेट ऑर्बिटल्स आ जाते हैं वो हम आगे चल के देखेंगे, उनमें सेम स्पिन होनी चाहिए। लेकिन एक ही ऑर्बिटल अगर होगा ना, जैसे ये एक ही ऑर्बिटल है, टू पी एक्स एक ही ऑर्बिटल है, अगर एक ही ऑर्बिटल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन हैं तो उनकी स्पिन क्या होनी चाहिए, अपोजिट होनी चाहिए। ठीक है जी, या दूसरी डेफिनेशन अगर आप देखें कि it is impossible for two electron, दो इलेक्ट्रॉन के लिए ये इम्पॉसिबल है, नामुमकिन है, रिजाइडिंग, ठीक है जी, रिजाइडिंग मतलब रहना, इन द सेम ऑर्बिटल, एक ऑर्बिटल के अंदर रहते हुए of poly electron to have same value of four quantum numbers, के ये इम्पॉसिबल है कि एक ऑर्बिटल के अंदर रहते हुए, ठीक है जी, एक ऑर्बिटल के अंदर रहते हुए दो इलेक्ट्रॉन के पास सारे क्वांटम नंबर सेम हो। अगर आप देखें यहां पर तो इन दो इलेक्ट्रॉन के पास तीन क्वांटम नंबर सेम आ गए थे पहले स्पिन के अलावा। जैसे मैं अगर आपको बताता हूं, ये वाला जो है ना, ये वाला क्वांटम नंबर कौन सा है, आप मुझे बताएं जल्दी से। तो ये वाला क्वांटम नंबर कौन सा है, ये प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है। ठीक है जी, जो एन की वैल्यू को शो कर रहा होता है उसे हम प्रिंसिपल क्वांटम नंबर कहते हैं। और अगर दोनों इलेक्ट्रॉन का देखें तो दोनों का टू है, ठीक है जी, तो दोनों का प्रिंसिपल क्वांटम नंबर सेम है। ठीक है जी, और अगर हम इसकी बात करते हैं तो ये कौन सा क्वांटम नंबर है, ये हमारा एजीम्यूथल क्वांटम नंबर है। ठीक है जी, और हमने कहा था कि अगर हमारे पास P या D की बात करते हैं तो उसमें मजीद मैग्नेटिक क्वांटम नंबर भी आ जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हम इसकी बात करते हैं, ठीक है जी, तो इसके अंदर क्या आ गया हमारे पास, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर भी आ गया है अलग से कि पी एक्स होगा, पी वाई होगा या पी जी होगा। ठीक है जी, तो अगर फॉर एग्जांपल हम क्या करते हैं यहाँ पर कार्बन की बजाय ऑक्सीजन बना लेते हैं, ठीक है जी, क्या बना लेते हैं, ऑक्सीजन एट, तो दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है जी, चार हो गए, पांच, छह, सात और यहाँ पर क्या आ गया, आठ आ गया, ठीक है जी। अब इसकी हम जो है वो तरतीब को देखते हैं कि इसके अंदर क्या होगा बेसिकली। अब इसके अंदर प्रिंसिपल क्वांटम नंबर जो है वो सेम हो गया दोनों का, इन दोनों इलेक्ट्रॉन्स का जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है वो टू है, ठीक है जी। इसका जो, उम, क्या कौन सा एजीम्यूथल क्वांटम नंबर यानी सब शेल क्या है दोनों का सेम है, यानी पी सब शेल है वो भी सेम है, ठीक है जी। उसके बाद ऑर्बिटल भी सेम है, पी एक्स ही है वो भी सेम है, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर भी सेम है। सिर्फ हमारे पास स्पिन क्वांटम नंबर जो है वो चेंज हुआ है। और स्पिन क्वांटम नंबर कैसे चेंज है, एक जो है वो क्लॉकवाइज है तो दूसरा एंटी क्लॉकवाइज है। एक के लिए प्लस हाफ आएगा तो दूसरे के लिए minus half spin quantum number होगा, तो एक जस्ट क्वांटम नंबर यहां पर चेंज हो रहा है, ठीक है जी। तो it is impossible for two electron residing in the same orbital, एक ही ऑर्बिटल के अंदर रहते हुए कि पो-, अ, सारे जो same value of four quantum number हो जाए, ऐसा मुमकिन नहीं है। उनके spin quantum number at least change होगा, अपोजिट होगा, ठीक है जी। तो ये बात समझ में आ जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट जो है ना वो हुंड्स रूल है। हुंड्स रूल क्या है जी, if degenerate orbitals are available, ठीक है जी, अगर हमारे पास सेम एनर्जी वाले ऑर्बिटल्स अवेलेबल होते हैं तो पहले हमने क्या करना होता है, available and more than one electrons are to be placed, ठीक है जी, एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन हमारे पास हो, then उसके बाद क्या करना है, they should be placed, electron को हमने प्लेस कैसे करना है, in separate orbitals, separate orbitals के अंदर with same spin rather than putting them in same orbital with opposite spin, ठीक है जी। अब जैसे यहां पर हमारे पास जो है ना एन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दे रखी है, इससे आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है जी, कि अगर हमारे पास क्या है जी कि मोर देन वन इलेक्ट्रॉन है और डीजनरेट ऑर्बिटल है। डीजनरेट ऑर्बिटल्स बच्चे कौन से होते हैं, ऐसे ऑर्बिटल्स जिनकी एनर्जी क्या होती है, हैविंग सेम एनर्जी, ठीक है जी। तो जिनकी एनर्जी क्या होती है, सेम होती है। अगर एनर्जी सेम है तो पहले आपने एक एक इलेक्ट्रॉन फिल करना है, अगर एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन मौजूद है तो more than one electron to be place, तो क्या करना है, then they should be place, उनको कैसे प्लेस करना है, in separate orbitals with same spin rather than putting एक ही ऑर्बिटल के अंदर अपोजिट स्पिन की बजाय हमने क्या करना है, अलग अलग एक एक पहले इलेक्ट्रॉन फिल करना है। अब जैसे यहां पर नाइट्रोजन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितनी है, सात है, दो और दो कितने हो गए, चार हो गए, बाकी तीन इलेक्ट्रॉन रह गए। अब अगर आप ये करते हैं ना, ठीक है जी, कि यहां पर two P X two P Y, ठीक है जी, सॉरी टू पी वाई और टू पी जी, ठीक है जी, कि यहां पर दो इलेक्ट्रॉन आ गए, यहां पर एक इलेक्ट्रॉन आ गए, तो ये वाला गलत है हमारे पास, ठीक है जी। और अगर आप ये करते हैं कि two P X two P Y और टू पी जी, ठीक है जी, और यहां पर आप एक इलेक्ट्रॉन, यहां पर दो इलेक्ट्रॉन फिल कर देते, ये भी गलत है, ठीक है जी। आपने करना क्या है, पहले एक इलेक्ट्रॉन फिल करने हैं, फिर एक इलेक्ट्रॉन, फिर एक इलेक्ट्रॉन। सेम स्पिन के अंदर आपने जितने भी डीजनरेट ऑर्बिटल हैं उनमें एक एक इलेक्ट्रॉन फिल करना है, अगर इलेक्ट्रॉन बचते हैं फिर आपने पेयर अप करना स्टार्ट करना है अपोजिट स्पिन के साथ, नहीं तो अगर नहीं बचते तो कोई टेंशन नहीं है, ठीक है जी। तो आपने करना क्या है, अगर डीजनरेट ऑर्बिटल्स अवेलेबल होंगे तो आपने करना क्या है बच्चे, आपने जो है वो सेम स्पिन के साथ अब हर एक ऑर्बिटल के अंदर एक एक इलेक्ट्रॉन फिल करते जाना है, ठीक है जी। और अगर मजीद इलेक्ट्रॉन बच जाते हैं तो फिर अपोजिट स्पिन के साथ आपने पेयर अप इलेक्ट्रॉन्स करते चले जाना है, ठीक है जी। तो ये बात जो है हुंड्स रूल ने बताई थी, ठीक है जी। तो हमने ये कुछ रूल्स जो है ना वो देख लिए हैं। सबसे पहले कौन सा देखा है, एन प्लस एल रूल को देखा है, वो जस्ट वैसे सिंपल सा रूल है, उसको मतलब डेफिनेशन के तौर पर आपने करना है, इसको अप्लाई कहीं नहीं करना, ज़्यादा नहीं करना, ठीक है जी। हाँ, इसके लिए आपकी एमसीक्यू बड़ी इंपॉर्टेंट आती है, ठीक है जी। तो ये एमसीक्यू के लिहाज से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और अक्सर जो है ना वो बोर्ड के अंदर आता है। और वो पूछता क्या है, वो दो आपके पास जो है ना वो और सब शेल जो है वो दे देगा और उसमें बत-, पूछेगा कि एन प्लस एल वैल्यू जो है वो किसकी ज़्यादा है किसकी कम है, तो वो आपने देखना है, ठीक है जी। तो एन जो है बेसिकली जो नंबर लिखा होगा वो एन की वैल्यू को जाहिर कर रहा होगा और जो साथ में अल्फ़ाबेट लिखा होगा एस पी डी या एफ, वो सब शेल जो है वो बेसिकली किसको जाहिर कर रहा होगा, एल की वैल्यू को जाहिर कर रहा होगा, तो आपने कैलकुलेट कर लेना है। उसके बाद अफबा प्रिंसिपल है, अ, इलेक्ट्रॉन को इंक्रीजिंग एनर्जी ऑर्डर के लिहाज से फिल करना है और ये वाला रूल मैंने आपको सारा बता दिया है, ठीक है जी, कि कैसे फिल करना है। अगर ये समझ में ना आया हो तो दोबारा मुझे बता देना है आपने। उसके बाद पॉलीज एक्सक्लूजन है। पॉलीज एक्सक्लूजन क्या कहता है कि एक ऑर्बिटल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन अगर मौजूद है तो वो अपोजिट स्पिन के साथ हो गए, सेम स्पिन के साथ कभी भी नहीं हो सकते, ठीक है जी। तो ये वाला रूल हो जाएगा, ठीक है जी। तो it is impossible for two electron residing in the same orbital of the polyelectronic system to have same value of all four quantum number, क्योंकि अगर एक ही ऑर्बिटल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन रिजाइड कर रहे हैं तो उनका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर भी सेम होगा, उनका एजीम्यूथल क्वांटम नंबर भी सेम होगा, उनका मैग्नेटिक क्वांटम नंबर भी सेम होगा, लेकिन स्पिन क्वांटम नंबर जो है ना वो चेंज हो जाएगा, एक का प्लस हाफ होगा, एक का माइनस हाफ होगा। उसके बाद हुंड्स रूल क्या कहता है कि अगर आपके पास डीजनरेट ऑर्बिटल्स मौजूद है और डीजनरेट ऑर्बिटल्स के अंदर इलेक्ट्रॉन्स को फिल करना है तो आपने करना क्या है, आपने जो है वो सेपरेट, मतलब फॉर एग्जांपल डीजनरेट ऑर्बिटल ये वाले हमारे पास अवेलेबल है और आपने एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन को प्लेस करना है तो आपने एक एक इलेक्ट्रॉन पहले फिल करना है, फिर उसके बाद डबल करना है, ठीक है जी। ना कि आप ऐसा करें कि आप जो है ना पहले ही दो इलेक्ट्रॉन फिल कर दें, ऐसा नहीं करना आपने, ठीक है जी। आपने क्या कर रहे हैं, तो इलेक्ट्रॉन्स, वन इलेक्ट्रॉन्स, अ, हमने क्या करना है, यहां पर लिखा हुआ है, then they should be place in separate orbitals with same spin. Same spin के साथ एक एक इलेक्ट्रॉन को आपने फिल करना है, rather than putting them in same orbital with opposite spin. ये वाला आपने काम नहीं करना, ठीक है जी। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, हुंड्स रूल हो जाएगा। ये बातें समझ में आ जाएगी। तो ये था हमारे पास चैप्टर नंबर फाइव और इसके सारे लेक्चर हम डिस्कस कर लिए हैं। नेक्स्ट हम चैप्टर नंबर सिक्स या सेवन, सेवन हमने पहले वैसे कर रखा है कवर, तो फर्स्ट चैप्टर को मेरी कोशिश है कि मैं करूँगा, क्योंकि पहले चैप्टर जो है मैंने पहले यूट्यूब पे डाला हुआ है, लेकिन वो इतना अच्छी क्वालिटी का नहीं है, डिलीवरेंस क्वालिटी उसकी इतनी अच्छी नहीं थी, क्योंकि काफ़ी अरसे पहले मैंने तकरीबन कोई तीन साल पहले जो है वो बनाया था। लेकिन अब जो है वो ज़ाहिर सी बात है मेरे पढ़ाने का स्टाइल जो है वो थोड़ा सा इम्प्रूव हो गया, मुझे ऐसा लगता है। आप बच्चे जो है ना वो बताएंगे, ज़ाहिर सी बात है कि थोड़ा सा जो है ना वो इम्प्रूव हो गया, तो इसलिए मैं सोच रहा था कि फर्स्ट चैप्टर को भी दोबारा रिवाइज़ करूंगा। और बाकी अगर आपको कोई चैप्टर मुश्किल लगता है, जैसे चैप्टर एट के न्यूमेरिकल्स है, थर्ड के न्यूमेरिकल है या कोई और चीज़, तो आपने कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे बता देना है, मैं आपको इंशाल्लाह जो है ना नेक्स्ट वीडियो के अंदर उसके साथ मिलूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।